Hello friends, welcome to study with smartness. I hope कि आप जहां भी होंगे स्वस्थ एवं सुरक्षित होंगे। तो दोस्तों आज 7 जनवरी का जो फर्स्ट शिफ्ट का एग्जाम था RRB NTPC का, वह कंडक्ट हो चुका है। तो चलिए देख लेते हैं कि आज के शिफ्ट में कौन-कौन से क्वेश्चन पूछे गए थे जो कि आपके एग्जाम्स के लिए बहुत ही हेल्पफुल होंगे। तो दोस्तों आपको जो फर्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था कि पहले भारतीय वैज्ञानिक कौन है जिन्हें नोबेल पुरस्कार मिला है, यहाँ पर आपसे वैज्ञानिक पूछा गया है। तो आपका जो करेक्ट आंसर होगा चंद्रशेखर वेंकट रमन होगा। इनको भौतिकी के क्षेत्र में मिला था, रमन इफेक्ट के लिए मिला था 1930 में, ठीक है। लेकिन अगर आपसे यह पूछा जाता कि वैज्ञानिक नहीं पूछा जाता, सिर्फ आपसे पूछा जाता कि पहले भारतीय कौन है जिन्हें नोबेल पुरस्कार मिला है, तब आपका आंसर होता गुरु गुरुदेव जो आपका रविन्द्रनाथ टैगोर हैं, उनको 1913 में साहित्य के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार मिला था, ठीक है। तो आप लोग याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया है कि तानसेन का मकबरा कहाँ है। दोस्तों आप लोग का जो तानसेन का मकबरा है ये आपका ग्वालियर में है, ठीक है। तो याद रखिएगा तानसेन का जो मकबरा है ग्वालियर में है और ये आपके जो तानसेन है अकबर के नौ रत्नों में से एक थे। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे जो पूछा गया था कि एचडीआई में कौन सा देश पहले स्थान पर है। दोस्तों यहाँ पर जो आपका ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स है, मानव विकास सूचकांक में कौन सा देश पहले स्थान पर है, तो यहाँ पर जो आपका करेक्ट आंसर होगा पहले स्थान पर नॉर्वे है, दूसरे स्थान पर आयरलैंड और तीसरे स्थान पर आपका स्विट्जरलैंड है, ठीक है। और वहीं यदि भारत की बात करें तो भारत एक सौ नवासी देशों की सूची में एक सौ इकतीसवें स्थान पर है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया था कि वर्ल्ड बुक डे कब मनाया जाता है। दोस्तों जो आपका विश्व पुस्तक दिवस कब मनाया जाता है, तो ये आपका है 23 अप्रैल को वर्ल्ड बुक डे मनाया जाता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया था कि फादर ऑफ न्यूक्लियर प्रोग्राम, जो आपका परमाणु जो कार्यक्रम उसके जनक पूछा गया है यहाँ पर आपसे, तो यहाँ पर जो आपका करेक्ट आंसर होगा होमी जहांगीर भाभा, ठीक है। होमी जहांगीर भाभा को ही जो आपका फादर ऑफ न्यूक्लियर प्रोग्राम के जनक इनको कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे जो पूछा गया था कि इंडियन नेशनल कांग्रेस के पहले मुस्लिम अध्यक्ष कौन रहे हैं, तो यहाँ पर जो करेक्ट आंसर होगा बदरुद्दीन तैयब जी। और इनको कब बनाया गया था, तो अठारह सौ सतासी में इनको जो जो कांग्रेस का तीसरा अधिवेशन हुआ था उसमें ये अध्यक्ष बने थे, ठीक है, आप लोग याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे जो पूछा गया है कि रोलेट एक्ट से एक संबंधित एक क्वेश्चन पूछा गया था। तो दोस्तों सबसे पहली बात है कि जो रोलेट एक्ट है ये आपका 18 मार्च 1919 को प्रभावित हुआ था। इसको भारत में काला कानून के नाम से भी जाना जाता है। यह 1919 ईस्वी में भारत के ब्रिटिश सरकार द्वारा भारत में उभर रहे जो राष्ट्रीय आंदोलन को कुचलने की एक उद्देश्य से एक निर्मित कानून था। दोस्तों इसके अंतर्गत किसी को भी बिना जांच पड़ताल के उस, उसको उठा करके जेल में बंद कर दिया जाता था, इसलिए इसको काला कानून भी कहा जाता है, ठीक है। ये आपका कब है, तो 1919 से संबंधित है।
नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे जो पूछा गया है कि गांधी इरविन समझौता कब हुआ था, तो ये आपका है 1931 में गांधी इरविन समझौता हुआ था, जब द्वितीय गोलमेज सम्मेलन में शामिल होने गए थे गांधी जी, तब यह जाकर के जो आपका समझौता है 1931 में गांधी इरविन समझौता हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया है कि father of origin of species के जो आपके फादर हैं, यानी कि जो इनके जो बुक है आपका, इसके राइटर कौन है, तो आपका जो है चार्ल्स डार्विन है, ठीक है, चार्ल्स डार्विन इसका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया है कि झारखंड के गवर्नर कौन है। दोस्तों गवर्नर और आपका सीएम, इससे जरूर एक क्वेश्चन पूछा रहा है, तो आप लोग सभी लोग को देख के जाइएगा, जितने भी आपके 28 और आपका जो 8 केंद्र शासित प्रदेश हैं उनके सीएम एंड गवर्नर। नेक्स्ट, तो यहाँ पे जो आपका करेक्ट आंसर दोस्तों द्रौपदी मुर्मू है, झारखंड के जो गवर्नर है उनका नाम द्रौपदी मुर्मू है। यहाँ पे अगर आपसे सीएम पूछता झारखंड के तो हेमंत सोरेन नाम उनका, ठीक है, हेमंत सोरेन आपके झारखंड के सीएम हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे जो पूछा गया है कि काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान कहाँ है, तो ये आपका असम में है, काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान जो कि आपका असम में है। और दोस्तों इसको एक सिंह का जो आपका गेंडा है उसके लिए प्रसिद्ध है, ठीक है, Kaziranga national park. Next question आपसे पूछा गया है दोस्तों जो आपका काजीरंगा नेशनल पार्क है और आपका जो मानस नेशनल पार्क है, ये दोनों ही आपके यूनेस्को साइट है, तो आप लोग याद रखिएगा। नेक्स्ट आपका है कि स्वर्णिम चतुर्भुज जो मार्ग है, राजमार्ग है, यह किन किन शहरों को जोड़ता है, तो आप लोग याद रखिएगा दिल्ली, मुंबई, कोलकाता और आपका चेन्नई है, ठीक है। इस तरीके से इसकी आकृति बनती है, यहाँ पर दिल्ली है, यहाँ पे आपका मुंबई, यहाँ पे आपका कोलकाता, यहाँ पे आपका चेन्नई है। दोस्तों इसकी जो टोटल लंबाई है 5846 किलोमीटर इसकी टोटल लंबाई है। नेक्स्ट आपसे पूछा गया है कि एशियन फुटबॉल कप 2023 कहाँ होगा, तो ये आपका जो करेक्ट आंसर है चीन में होगा और ये आपका 18वां संस्करण होगा, ठीक है। एशियन फुटबॉल कप 2000 जो आपका 23 है, इसकी जो होस्टिंग कंट्री है वह आपकी चीन है। नेक्स्ट आपसे पूछा गया है कि विंडोज़ 10 कब लॉन्च किया गया है, तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा 29 जुलाई 2015 को विंडोज़ 10 लॉन्च किया गया था। नेक्स्ट आपसे पूछा गया है एनईएफटी का फुल फॉर्म क्या है। दोस्तों एनईएफटी का जो फुल फॉर्म है नेशनल इलेक्ट्रॉनिक फंड ट्रांसफ़र है, ठीक है, नेशनल इलेक्ट्रॉनिक फंड ट्रांसफ़र है एनईएफटी का फुल फॉर्म। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे जो पूछा गया है कि कार्बन के अपरूप से संबंधित एक क्वेश्चन पूछा गया था जिसमें अपरूप के नाम दिए होंगे, उनमें आपके जो है कार्बन के जो विभिन्न अपरूप हैं वो है आपके हीरा, डायमंड, ग्रेफाइट और आपका कोयला, इसके जो है कार्बन के अपरूप हैं, तो आप लोग याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे जो पूछा गया है कि ओलंपिक 2022 कहाँ होगा, तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा बीजिंग चीन में होगा, ठीक है। ओलंपिक 2022 जो आपका बीजिंग चीन में आयोजित किया जाएगा। नेक्स्ट आपसे पूछा गया है कि डब्ल्यूबीसी का फुल फॉर्म क्या है। दोस्तों आपका जो है वाइट ब्लड सेल है, ठीक है, श्वेत रक्त कणिका इनको कहा जाता है और इनको ल्यूकोसाइट भी कहा जाता है, तो आप लोग याद रखिएगा, ठीक है, डब्ल्यूबीसी को ल्यूकोसाइट भी कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे जो है पंचायती राज से एक क्वेश्चन पूछा गया था दोस्तों, आपको याद रखना जो पंचायती राज व्यवस्था है उसमें ग्राम, तालुका और जिला को शामिल किया जाता है। भारत में प्रथम बार जो पंचायती राज व्यवस्था लागू की गई थी वह आपका प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू द्वारा राजस्थान के नागौर जिले में बगदरी गांव में 2 अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ को पंचायती राज व्यवस्था को लागू किया गया था, तो आप लोग याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे जो पूछा गया है कि पूमा के ब्रांड एम्बेसडर कौन है, तो दोस्तों यहाँ पे जो है करेक्ट आंसर करीना कपूर हैं। नेक्स्ट आपका जो है कि आरोग्य सेतु ऐप किसने लॉन्च किया है, तो यहाँ पर जो करेक्ट आंसर जाएगा भारत सरकार के द्वारा यह ऐप लॉन्च किया गया है। सरकार ने एक मोबाइल ऐप लॉन्च किया है, इस ऐप का नाम आरोग्य सेतु है। और दोस्तों इस ऐप की मदद से लोगों को कोरोना वायरस संक्रमण के खतरे और जोखिम का आकलन करने में मदद मिल सकेगी, इसके लिए जो आपका है आरोग्य सेतु ऐप लॉन्च किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे जो पूछा गया है कि कॉफ़ी उत्पादन में जो पहला देश है वह कौन सा है, तो यहाँ पर जो करेक्ट आंसर होगा ब्राज़ील होगा, ठीक है। ब्राज़ील है जो कि कॉफ़ी उत्पादन में अग्रणी देश माना गया है, माना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे जो पूछा गया है कि एटीएम का फुल फॉर्म क्या है, तो यहाँ पे जो करेक्ट आंसर होगा ऑटोमेटेड टेलर मशीन जो है एटीएम का फुल फॉर्म है, ठीक है, तो याद रखिएगा। नेक्स्ट आपका है ओजोन परत से संबंधित एक क्वेश्चन पूछा गया है दोस्तों, इसकी जो खोज की थी तो 1913 में फ्रांस के जो भौतिकविद हैं फैब्री चार्ल्स और आपके हेनरी बुसोन ने इसकी खोज की थी, ठीक है। कई बार आपसे पूछा जाता है कि जो ओजोन की मात्रा या फिर उसकी जो मोटाई नापने की इकाई क्या है, तो इसका जो नाम है वह आपका डॉब्सन है, ठीक है, तो आप लोग याद रखिएगा डॉब्सन आपका ओजोन परत की मोटाई या फिर आप उसकी मात्रा नापने की इकाई है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे जो पूछा गया है कि करेंसी ऑफ ईरान, दोस्तों ईरान की जो मुद्रा आपसे पूछी गई है तो ईरानी रियाल है जो कि ईरान की मुद्रा है, ठीक है, रियाल यहाँ पे चलती है, तो आप लोग याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया कि फादर ऑफ हिस्टोलॉजी किसे कहा गया है, तो आप लोग का जहाँ पे जो करेक्ट आंसर है फ्रांसीसी वैज्ञानिक विसेट को जो है फादर ऑफ हिस्टोलॉजी कहा जाता है। फादर ऑफ हिस्टोलॉजी दोस्तों यहाँ पे जो ऊतक ऊतकों का अध्ययन को ही कहा जाता है हिस्टोलॉजी, ठीक है, तो आप लोग याद रखिएगा ऊतकों का अध्ययन का जो जनक कहे गए हैं वह आपका फ्रांसीसी वैज्ञानिक है जिनका नाम है विसेट। तो दोस्तों ये रहे आज के हमारे कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो कि आपके एग्जाम में पूछे गए थे। I hope कि आपने सभी क्वेश्चंस को ध्यान से देखा होगा। अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो प्लीज़ एक बार वीडियो को लाइक करना ना भूलिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।